तो चलिए बच्चों हम लोग Q4 पर बात करते हैं, Q4 यहां पर है, Express each of the flowing rational numbers in a standard form, कह रहा है जो rational number दिया गया है नीचे, ये, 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 इसे आपको standard form में लिखना है, तो पहले standard form क्या होता है, बच्चों, standard form को अगर दूसरी भासा में हम कहें, तो हम लोग इसे कह सकते है simplest form, तो simplest form कैसे करेंगे, वो देखिए उसकी process क्या होगा, for example के लिए हम लोग पहला ही question अठा लेते हैं, question number है, 4 का first, 4 का first, जैसे minus 12, 30 है, तो बच्चों, आपको ये दी by process करना है, तो फिर आपको 12 और 30 का highest common factor निकालना होगा, means HCF निकालना होगा, ठीक है, तो हम लोग चलिए by process से बनाते हैं, तो हम लोग कहेंगे, the HCF of the HCF of 12 and 30 age, तो बच्चों, आप HCF साइट में निकाल लोगे, मैं भी ऐसे लिख देता हूँ, 12 और 30 का HCF अकर अपने खालोगे, तो 6 होगा, जो HCF आपके पास आएगा, उस HCF से आपको क्या करना है, नुम्रेटर को भी और डिनमेटर को भी डिवाइड कर देना है, तो सिंपलेस्ट फ़र में चेंज हो जाएगा, अब देखिए, हम लोग को ही काम करेंगे, है, माइनस 12, 30 को आपको डिवाइड करना है, तो फिर लिखे माइनस 12 डिवाइड बाई 6, तो बच्चों जब आप डिवाइड करोंगी, यहां पे, तो आपके पास क्या आएगा, यहां पर माइनस 2 हाएगा, और यहां पर क्या आएगा, 5 आ जाएगा तो इस तरह से हमने देखा कि क्या हो गया सिंप्लिस फॉर्म में आ गया बट अकर कोई चाहेगा तो वो ड्रेक्ट भी कर सकता है माइनस टूवेल थर्टी है तो 6 तूजा क्या होगा अच्छो 12 और 6 5 जा क्या होगा 30 तो लिख सकता है माइनस टूवाई 5 अगर उच्छ प्रोसेस चलते हैं ता आपको ऐसे काम करना पर एगा चलिए कुशन नमर टू ले रहते हैं कुशन मर टू क्या है यहाँ पर माइनस फॉर्टीन मैं फॉर्टीन कुशन नमर टू यहाँ पर है फिर से देख ले जिए मैंनस फॉर्टीन बाय फॉर्टीं नाए है मैंनस फॉर्टीन घब तो बच्चों सबसे पहले माइनस 14 और 49 का फिर से HCF लेना होगा तो हम लोग फिर से लिखेंगे यहीं पर लिख लिखते हैं HCF of 14 and 49 each तो बच्चों जब आप HCF यहां पर आप निकालेंगे तो 7 होगा ठीक है अगर आप कहते हैं तो मैं निकाल के दिखा देता हूँ और प्राइम फेक्टोरेशन में तो इसे निकाल के दिखा देता हूँ देख लिए HCF क्रेशन निकालेंगे जैसे 14 है तो 14 का प्राइम फेक्टोरेशन क्या होगा 2 x 7 होगा मैं एक निकाल के दिखा देता हूँ और 49 का क्या होगा बच्छो 49 का होगा 7 x 7 तो हाइस्ट कॉमन क्या है सिर्फ 7 है यहां पर इसलिए HCF जो हो क्या हो जाए गपच्छो 14 का और 49 का 7 जो हमने यहां पर लिखा है है यहां क्या लिखा है यहां है यहां तो मैंने आपको कहा था जो है यहां आपको निकले का उसे नुम्रेटर और डिनुमेटर दोनों को क्या करना है डिवाइड कर देना है तो मैं वही काम करूंगा देखिए उच्छो मैंनस 14 ते 49 9-14 divided by 7-49 फिर क्या होगा चाहों डिवाइड वाइड पर 7 तो यहां फिर आप जानते हैं कि डिवाइड करें मिद क्या होगा मैंनस टू होगा व्यां पर 7 होगा तो इस तरह से मैंस 2 वाइड लेप सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं चलिए आगे हम लोग अगला कुश्चन देखें इसमें तो नेक्स कुश्चन यहां पर दे रखाए थर्ड में 24 बाइ माइनस 64 कुश्चन नमर थर्ड है पच्चो 24 बाइ माइनस 64 बच्चो सबसे पहले बात आपको दिहान पर यहां पर रखना है कि डिनोमेटर में कभी नेगेटिव नहीं रहेगा तो जो डिनोमेटर की नेगेटिव होगी और नमेटर में सबसे पहले लाईए आप तो आप इसे यहां पर लिख सकते हैं 24 में निगेटिव दीचे यह ऐसे लिख सकते हैं और 64 उसके बाद आगे का काम कीजिए फिर आप 24 का और 64 का HCF निकालना है तो लिखिए the HCF of 24 and 64 age बच्चों 24 और 64 का HCF क्या होगा मैंने आपको खाया कि पहले निकालने के लिए तो हम लोग इस पे पहले काम करते हैं मैं इसका भी निकाल के दिखा देता है आपको हो 20 अलाकि आपको यहां पे HCF निकाल के आप दिखाना नहीं है आप साइड में निकाल के इसे लिख सकते हो जिक है बट मैं यहां पे कर देता हूं बच्चों अगर इसका प्राइम फिक्टुरेशन आप लिखोगे तो क्या ऑर फोर फोल दिखाई घरैट एट रिजा क्या वगा 24 तो इस तरह से इसका लिख सकती हो आप बच्चों और 64 का क्या होगा देखें 64 है टो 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 होगा तो प्रिद लोगोज़ देख लेते हैं तो दो जर्फॉर फॉर गोज़ा एट टो जर्फॉर एट गैसे लिए तो आप यदि यह कैसे लिखा है तो आप LCM कर ला ना जो LCM होता है उसी को पाइम फेक्टराइशन कहते हैं वही हमने लिखा है और कुछ नहीं किया है यहां पर ठीक है अब देखो दोनों में common क्या क्या है यह two common है तो एक टू लिखते हैं यहां पर फिर यह two common है तो एक और two लिखते हैं यह to be common है तो बच्छो पधा चला कि यहांपर सिर्फ क्या common है यह three two common है तो हम लोग इसे multiply करके लेक दे टूटूजा 4 फूटूजा 8, finally 8 हो गया, तब चो इसका मतलब है, hcf क्या हो गया, 8 हो गया, hcf is equal to 8, अब इसी hcf से क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है, इसको तो डिवाइड कर देते हैं, minus 24, 64 is equal to minus 24 divided by 8, 64 divided by 8, तो इसको से आपने डिवाइड किया, तो क्या आया है आपको, मैं एडिवाइड से आएगा, minus 3, ठीक अब चो, इसको से क्रोग तो होगा, 8 होगा, तो minus 3 by 8 जो होगा, वो standard form होगा, ठीक है, अगर आप फिर notebook बना रहे हैं, तो आपको ये लिखने की जुरत नहीं है, आप ट्रेक्टिल लिख सकते हैं, यहाँ पर, that's cf of 24, n64 is 8, और फिर, ये process कर सकते हैं, चलिए हम लोग अगला question देखें, अगला question क्या है, अगला question है, minus 36 और minus 63, तो minus 36, question 14 है, यहाँ पर, minus 36 और minus 63, एक और आओर देख लिए जी question क्या है, minus 36 और minus 63, ठीक है बच्चो, चलिए, अब इस दोनों का, cf लेने से पहले, आपको क्या करना है, कि जो, यहाँ पर minus minus देख रहे हैं, वो cancel हो जाएगा, यह फाइनली क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, 36 by 63 हो जाएगा, ऐसे आप लेक सकते इसे, now, the hcf, the hcf of 36 and 63 each, 36 और 63 का hcf क्या होगा, यह हमें देखना है, तो मैं इसका भी निकाल देता हूँ, वैसे आप direct करो, तो हो जाएगा, मेरे ख्याद से 9 होगा, लेकिन करके देखते हैं, क्या होता है, तो 36 का side में प्राइम एक्टोरेशन को लिजिए है, 36, तो 2, 18 होगे प्चाहूँ, फिर 2 से तो यह क्या होगा, 9 होगा, फिर 36, तो 3 हो जाएगा, और 3 से तो 1 हो जाएगा, तो प्राइम फेक्टोरेशन जो आया है, मेरा क्या आया है, 36 का, 2 into 2 into 3 into 3, यहीं आया है बच्चों, तो इसे आप लिख देजिए, फिर 63 का आप काम कर लिजिए, तो यहाँ प्राइम कर लेते हैं, 63 का, 63, बच्चों देखिए, यहाँ पर आप किसी लगा होगे, तो 2 से लगी का नहीं, तो सी 3 से लगा होगे, 3 से लगा होगे, 3 से लगा होगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा, 21 हो जाएगा, फिर 3 से लगा होगे, जो तो 7 हो जाएगा, फिर 7 से लगा हो जाएगा, ठीक है कि आपको यहां पर क्या करना लिख देना है तो मैं यहां पर लिख रहता है। 63 इकल क्या है 3 1 2 3 2 7 सोटोड धिया घृ क्यों हम फिर इसे आपको मैने बताया है था डूनों से में कामन नहीं मेरव स् ampl use यह दून आपे उसे लिख ए तो धनारे थिर और यह दो यह थिरी कमन है क्या और कोई भी डिजिट यहां पर है जो दूनों में कमन है नहीं जो दोनों में हाइस्ट कमन था वह हमने ले लिया ठीक पीचो तो यह हो जाएगा है अब यहीं पर हम लोग काम करी लेता है यहीं पर अगर अब काम करना चाहूं तो कर लोग ठीक रहेगा चली यहीं पर कर लेता है तो 36 इस टी तरी इस गुल्टू लिखते जी थर्टी सिक्स डिवाइड वाई 9 और 63 डिवाइड वाई 9 तो बच्चों चाहब डिवाइड करोंगे तब को यहां पर क्या एगा और जब यहां डिवाइड करोंगे तो फैनली बच्चों 4 वाई 7 जो है वो क्या हो गया एस्टेंडर्ड फॉर्म हो गया तो बच्चों जितने भी क्वेशन हमने बनाया है उसमें आपने एक बात गहुर किया होगा कि कोई भी ऐसा हमें रिसीव नहीं हुआ है आंसर जिसमे कुछ common factor रह गया हो जैसे 4 वाई 7 है तो देखिए इसमें कोई भी common factor बचा है वोन के अलावा वन तो common होता ही होता है इसके अलावा कोई भी common factor नहीं बचा है नहीं बचा है बिल्कुल नहीं बचा है है न बच्चों तो यह पूरे-पूरी standard form में आगी तो इस तरह से हम जो अगर आपको किसी तरह की dot रह जाता है या फिर कोई problem रहता है तो अब हमें जरूर बताएं मैं कोसिस करूंगा कि आपका problem solve हो ठीक है चली हम लोग अब next question पर बात करते हैं